ओम शांति। 10 अप्रैल 2024 की साकार मुरली से Homework. Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे विश्व की बादशाही लेने के लिए स्व उन्नति पर अटेंशन देना है। स्व उन्नति करने के लिए विशेष अटेंशन देना है धारणा के ऊपर, याद के ऊपर और चक्र के ऊपर। धारणा के लिए आज बाबा ने कहा कि हम, हमें संसारी झरमुई झगमुई की बातें नहीं करनी है। ये बातें करने से समय भी बर्बाद होता है और आत्मा की उन्नति भी नहीं होती है। कोई बात सुनाए भी तो सुना अनसुना कर देना है। व्यर्थ की बातें सुनने ना सुननी है ना सुनानी है। किसी भी बात में, दूसरी बात बताई, किसी भी बात में संकल्प ना चले, उसके लिए ड्रामा के राज को बुद्धि में रखकर अपना पार्ट इस ड्रामा में बजाना है, क्योंकि ड्रामा को भूलने से हम अपना पार्ट ऐसा बजा देते हैं जिससे हमें हमारे हिसाब किताब बन जाते हैं। इसलिए इस ड्रामा में अपने पार्ट पर अटेंशन देना है। फिर बाबा ने कहा ऐसा कोई विकर्म नहीं करना है जिससे ब्राह्मण कुल का नाम बदनाम हो जाए। आत्मा को सुधारने का अटेंशन देना है। ये स्वोन्नति के लिए कुछ धारणा की बातें Aaj ki Murli में बाबा ने बताई। फिर याद के लिए आज बाबा ने कहा कि मधुबन में जब तुम आत्माएं आती हो तो रिफ्रेश होती हो, क्योंकि एक बाप, एक सत बाप का संग मिलता है, क्योंकि बाबा सत्य है और सत्य सुनाता है। जब एक बाप का संग मिलता है तो बाबा कहते हैं तुम जब सर्विसेबल बच्चे जो होते हैं, जो अच्छे अनन्य बच्चे होते हैं, बाप को याद करने में मस्त रहते हैं, अपनी ड्यूटी बजाते हैं, अपनी सर्विस की ड्यूटी पूरी करके फिर याद में मस्त हो जाते हैं। लेकिन कभी-कभी अनन्य बच्चे भी बाप को भूल जाते हैं क्योंकि याद पारे मिसल है। तो आज विशेष अटेंशन याद के ऊपर देना है, क्योंकि बेहद का बाप हमें बेहद का वर्षा देने के लिए आया है। बेहद का टीचर हमें ऐसी पढ़ाई पढ़ाते हैं जिससे हम भविष्य में ऊंच पद पाते हैं। तो इस समय बेहद का टीचर हमें रचता और रचना के आदि मध्य अंत का ज्ञान देते हैं। रचता वो है जो इन आंखों से दिखाई नहीं देता और रचना वो है जो इन आंखों से दिखाई देती है। ये अंतर आज बाबा ने हमें समझाया है। और इसके बाद सतगुरु हमें पतित से पावन बना करके साथ ले जाने के लिए आए हैं। तो जब हम आत्मा बाप को, सतगुरु को याद करती जाएंगी, सतो प्रधान बन जाएंगी, तो ये पुरानी खाल, ये पुरानी जुत्ती, इसको छोड़ देंगे, पुरानी खाल उतर जाएगी। तो इस तरह बाप, टीचर, सतगुरु के संबंध से आज बाबा को याद करना है, क्योंकि वही आज संगम पर अमरनाथ बनकर हम पार्वतियों को अमर कथा सुनाने आए हैं। तो चक्र को बाबा ने कहा, जब तुम बुद्धि में याद रखेंगे तो तुम्हारे खुशी बनी रहेगी, तो हम सदा ही हर्षित रहेंगे। इस चक्र के आदि में हम आत्माएं पारस बुद्धि थी, श्रेष्ठाचारी थी, एक धर्म था, सुखी थी, सर्वगुण संपन्न थी। और जैसे ही त्रेता स्टार्ट मध्य में आती हैं आत्माएं, तो रावण का राज्य शुरू हो जाता है, पत्थर बुद्धि हो जाती है, अनेक धर्म हो जाते हैं, भ्रष्टाचारी बन जाते हैं, भक्ति करते करते नीचे उतरते आते हैं, क्योंकि कलयुग में कोई भी आत्मा पावन नहीं हो सकती। फिर संगम पर बाबा आते हैं, ब्रह्मा के द्वारा देवता धर्म की स्थापना करते हैं और हमें ये जान, हमें ज्ञान मिलता है ड्रामा के आदि मध्य अंत का। इस ज्ञान को जान करके हम बाप की याद से वैकुंठ की बादशाही को प्राप्त करते हैं। ओम शांति।